ब्रीज तो अभी मरमत के कगार पे हैं पानी फिल्टर हो रहा है मच्वारे माच्छी पकड़ रहे हैं पूरा मसीन पीछे साइट से मसीन दिखा रहे हैं यूराग्छी नदी के कारण आता है दोस्तों यहां का सबसे मनुर्म जो द्रिस है यहां का पहाड यहां के वाटर फिल्टर यहां के पिकनिक स्पोर्ट और यह पूरा नजवारा तो चलिए शुरू करते हैं इधर देखिए ऐसा कुछ स्ट्रक्चर है और वहां आभी हम लोग जाने वाले हैं और इसी ब्रीज को पर नेक्स्ट लेवल का होगा आपने कभी देख आना होगा इस प्रकार का और इधर भी पानी रहता तो क्या ही मज़ा जाता दोस्तों इस ब्रीज का राष्टा बंद है फिर भी हम लोग जा रहे हैं इधर अब देखते हैं कि क्या होता नहीं होता क्योंकि मुरमत करना प्रीज को फिर भी हम लोग रिस्क कर ले रहे हैं कि रिस्क के आगे जीत होता है तो प्रीज पर भी हम लोग चड़ चुके हैं अब प्रीज देखे कितना खतरमा है कि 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 उधर से उधर आते हुए इस मोड को पार करते हुए यह मोड नहीं है सेंपली इसको माया किया है अभी यहां आचके हैं यहां देखिए कुछ इस परकर का यह पानी फिल्टर हो रहा है यह दोखिए पूरा मसान जो डैम का जो पानी है न वहीं है दोस्तों और इधर भी कुछ लोग आते हैं और जब यहां वारिस का मौसम होता तो पूरा इस पूल में भी पानी मढ़ जाता दोस्तों से नीचे बहुत पानी मढ़ जाता अभी तो यह थोड़ा सा काम है क्योंकि अभी कर्मी जस्टी स्टार्ट हो रहा है और यहां फिल्टर हो रहा है इदर देखिए कुछ कार वाले आए हैं यहां कुछ लोग नहारे हैं यहां करता दोस्तों उसका कुछ इस पर करना जा रहा है यह देखिए पूरा बड़ा-बड़ा मसील लगाया गया है बड़े-बड़े मसीन रोड़ वगएरा एक्यूमेंट्स वगएरा रखे गए हैं इधर वगएरा है क्या ही और फिल्टर है और इधर देखिए क्या ही आउसम स पानी के बीचों बीच एक जाल लगाया गया जहां मचलियां फकली जाती है उधर तो सिर्फ एक ही जाल लगाया गया था दोस्तों लहीं यहां देखिए मचपार है कितने मचली यह पगड़ता वहीं इन पंच्छियों का ग्रूप को देखिए दोस्तों इतना अच्छा सा यह सब एक जगा से दूसरे जगा ट्रेवल कर रही है वाव इन लोग का जिनके सबसे मॉस्त है हम लोग इतना ट्रेवल करते हैं इतना प्रॉलम के साथ यह सब वैसे ही उड़के कर लेती है ट्रेवल इसी मोटे से पाई इसे पानी फूरा यहां सप्प्लाइ बोता है और इधर से वी हम लोग आ चुके हैं और यहां मच्वारे लोग मच्वी पकड़ रहे हैं आज जी देखिए ऑवसम सा मसान जो डैंसा सीन पूरा मसीन पीछे साइट से मसीन दिखा रहे हैं और फिर हम लोग इधर जा रहे हैं और पानी आप देखिए दोस्तों कितना पानी है और अदम हवाएं बहुत तेज चरू रही है इधर एंटर नहीं है क्योंकि वार्डर से संबंद से आया फिर कोई भी प्रॉल्म हो जाए तो उसमें आप जिमेवार हो जाएंगे इसा कुछ सीन है और उदर से कुछ वाइक्स वगरा जा रहा है भी डैम की और और इधर खड़की वगरा खुला हुआ इसको लगा देते हैं जादे प्रॉलम ना हो और फिर हम लोग इधर आ गये हैं लेकिन आप इधर मत आईएगा दोस्तों कि यहां पूरा टूटा फूटा हुआ हुआ इस स्टॉक्चर है यहां भी टूटा हुआ है यह पाई पो गयरा यहां ना म्रहमत का सक्त जरूरत है और म्रहमत ना करने के का पानी फिल्टर होगा अगर आपको कोई बोले कि क्या है जाखन में तो आप इस वीडियो को जरूर सेंड़ किजेगा मौसान जो डेम का बास की चाका आप कारवास भी करा रहे हैं डेम में और यहां से तो थोड़ा थोड़ा जमीन दिखता है दोस्तों लेकिन आप जैसे ज जहराइयां बढ़ते जाएगी वैसे वैसे जमीन लुप्त होते जाएगा जमीन धस्ता जाएगा अंदर चला जाता जाएगा और सिर्फ पानी रह जाएगा यह ब्रीज भले ही थोड़ा थोड़ा चतिगरस्त हो चुका है लेकिन यहां लाइटिंग का भी सिस्टम मस्त होगा दोस्तों जब यहां काम चालो होगा जब यहां लोग आती होंगे इस ब्रीज के उपर तब लेकिन अभी यहां सिर्फ यह सब लाइट बचा हुआ है और इसे भी तूट चुका है तो आप जरूर आईए और इस जगह को और भी उजागर कीजिए और भी इसन का नाम बढ़ाईए इस डेम में पाने दोस्तों मयूराग्ची नदी के कारान आता है जो कि हमारे देवगर के ट्रिकुट पहाड से निकलती है तो इधर से आने के बाद यहां पार्क ही वगर हैं यहां अगर आते हैं तो यहां पार्क कर से गाड़ी को इधर अभी हम लोग चलेंगे उससे पहले इधर देख लीजे कुछ ऐसा न जारा है उस वादव आदा वहां चलते हैं तो यहां का वीडियो आपको कैसा लगा यह कमेंट सक्षन में जरूर बताइएगा तिल दन बाई फो टूडेंग इधर साइड में कुछ इसपर का ट्रांस्फर्मर वाखिरा बनाए गया है कि दर यह का अंदर कंस्ट्रक्शन है जब यह कंस्ट्रक्ट हो जाएगा तब जाही ऑसम सा लोग देखा यह जानते ही होंगे